Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. दिल के सच्चे लोग भले ही अकेले रह जाएं, लेकिन उनका साथ वो परमात्मा हमेशा देते हैं। हालात कैसे भी हो जीवन में, खुद को कभी भी बिखरने मत देना, टूटने मत देना, हार के मत बैठना, क्योंकि लोग टूटे हुए मकानों की ईंटें तक उठाकर ले जाते हैं। तुम्हारे जीवन में परिस्थिति चाहे जैसी भी हो, धैर्य अवश्य रखना, क्योंकि धैर्य रखने वाला व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार सब कुछ प्राप्त कर सकता है। जिसे अकेले में रोककर चुप होना और अपना दर्द छिपाना आ जाता है, वो इंसान आज की दुनिया में सबसे हिम्मत वाला और ताकतवर है। जब आप अपने ऊपर यकीन करने लगते हैं, भरोसा करने लगते हैं, तभी जीवन में चमत्कार होने लगते हैं। जिस दिन आपको पता चलता है कि आपके विचार कितने शक्तिशाली हैं, महत्वपूर्ण हैं, उस दिन से आप कभी भी नकारात्मक सोच नहीं रखोगे। इस दुनिया में आपको अपनी खुशियाँ स्वयं ढूंढनी होगी, क्योंकि दुखी तो हर एक इंसान है। यकीन रखना, दूसरा दरवाज़ा खोले बिना पहला दरवाज़ा बंद नहीं होता। खुशियों का कोई तय रास्ता नहीं होता। हर इंसान को अपने लिए खुद ही रास्ता बनाना पड़ता है। ये बात जिसने भी जान ली, समझ ली, खुशियों ने उसका पता लिख लिया। लोग क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे, पहले दिन हंसेंगे, दूसरे दिन मजाक उड़ाएंगे और तीसरे दिन भूल जाएंगे। इसलिए लोगों की परवाह बिल्कुल भी मत किया करो। करो वो जो तुम चाहते हो, जिसमें तुम्हें खुशी मिले। याद रखो, जिंदगी तुम्हारी है, लोगों की नहीं है। आज के ज़माने में कोई भी अपना नहीं होता। सिर्फ लोग आपका तब तक साथ देंगे जब तक उनका स्वार्थ पूरा नहीं होता। अच्छे कर्म करते रहिए, चाहे कोई सम्मान करे या ना करे, क्योंकि सूर्योदय तब भी होता है जब करोड़ों लोग सोए रहते हैं। इसलिए अपने कर्म करते रहिए, अपने अच्छे कर्म करना कभी भी मत छोड़िए और अपनी राह में आगे बढ़ते रहिए। सफलता तुम्हें ज़रूर मिलेगी। और हाँ, जिन लोगों की तुम परवाह करते हो कि लोग क्या कहेंगे, लेकिन आपसे ज़रा सी कोई गलती हो जाती है तो वही लोग आपका मजाक बनाने में या आपकी निंदा करने में पीछे नहीं हटते। आप कब सही थे ये कोई नहीं याद रखता, लेकिन तुम कब गलत थे इसे हर कोई याद रखता है। इंसान को दुनिया में दो चीज़ें गिनना बंद कर देना चाहिए, खुद का दुख और दूसरों का सुख। जीवन आसान हो जाएगा। परिवर्तन ही प्रकृति का नियम है मेरे बच्चे। इसलिए अपने जीवन में जो खोया है उसका शोक करने के बजाय जो आपके पास है उसका आनंद लेना सीखो। परमात्मा सभी को एक मिट्टी से बनाता है, बस फ़र्क सिर्फ इतना है, कोई बाहर से खूबसूरत होता है तो कोई भीतर से। मैं जानता हूँ काफ़ी लंबे समय से तुम्हारे जीवन में समस्याएं चल रही हैं, लेकिन याद रखना, समस्याएं हमारे जीवन में बिना किसी वजह से नहीं आती। उनका आना इशारा है कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलना चाहिए।
बुरे से बुरा क्या ही होगा? हम ये तो हमेशा सोच लेते हैं, मगर अच्छे से अच्छा क्या होगा ये हम कभी नहीं सोचते। दुनिया में हर एक काम आसान है, केवल तुम्हारे भीतर से आवाज़ आनी चाहिए। हमेशा अपनी मेहनत और उस परमात्मा पर भरोसा रखो, ये ही सफलता की चाबी है। अच्छे लोगों की परीक्षा भगवान ज़रूर लेते हैं और इसलिए तुम्हारी भी परीक्षाएं चल रही हैं, लेकिन कभी हिम्मत मत हारना, टूट के मत बैठना कभी, क्योंकि यदि भगवान आपकी परीक्षाएं लेता भी है तो लेकिन साथ कभी नहीं छोड़ता। और बुरे लोगों को भगवान बहुत कुछ देते हैं पर साथ कभी नहीं देते। इसलिए परमात्मा से कभी भी उम्मीद मत छोड़ना और दुनिया वालों से उम्मीद कभी मत रखो। विश्वास रखो कि जो हो गया है अच्छा ही हुआ है और जो हो रहा है वो अच्छे के लिए हो रहा है और जो आगे होगा वो भी अच्छे के लिए ही होगा। इसलिए उम्मीद में ही दुनिया कायम है और मेरा आशीर्वाद तो सदा तुम्हारे साथ है ही। मैं कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। विश्वास रखा करो मुझ पर। मेरे शब्द मिथ्या नहीं है मेरे बच्चे, मैं हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।